उच्चतम न्यायालय ने महिला न्यायिक अधिकारी के कथित यौन उत्पीड़न के मामले में कारण बताओ नोटिस और इसके बाद शुरू हुई कार्रवाई रद्द करने के लिए मध्य प्रदेश जिला न्यायाधीश की याचिका पर बृहस्पतिवार को विचार करने से इनकार कर दिया। न्यायमूर्ति इंदिरा बनर्जी और न्यायमूर्ति सूर्यकांत की पीठ ने जिला न्यायाधीश को याचिका वापस लेने और कानून के तहत उपलब्ध दूसरे विकल्प अपनाने की छूट प्रदान कर दी है। जिला न्यायाधीश की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता Mukul Rohatgi और आर बालासुब्रमण्यम ने मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के प्रिंसिपल रजिस्ट्रार द्वारा जारी कारण बताओ नोटिस को चुनौती दी। दावा किया जा रहा है कि याचिकाकर्ता उच्च न्यायालय में न्यायाधीश के पद पर पदोन्नति के लिए विचारणीय नामों में शामिल है। पीठ ने कहा कि यह याचिका अनुच्छेद बत्तीस के तहत दायर करने योग्य नहीं है। जिला न्यायाधीश ने अधिवक्ता सचिव शर्मा के माध्यम से दायर याचिका में कहा कि वह लैंगिक संवेदनशीलता और आंतरिक शिकायत समिति की अंतिम रिपोर्ट तथा इसके बाद उच्च न्यायालय द्वारा उनके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई के लिए जारी कारण बताओ नोटिस को चुनौती दे रहे हैं। याचिका में अंतिम रिपोर्ट को मनमाना और गैरकानूनी बताया गया है। याचिका में कहा गया है कि याचिकाकर्ता का बत्तीस साल से अधिक सेवाकाल का रिकॉर्ड बेदाग रहा है। याचिकाकर्ता दो हज़ार बीस के अंत में अवकाश ग्रहण करने वाला है और वह अपनी सेवा के अंतिम चरण में है। याचिका में कहा गया है कि सारी कार्रवाई मनमानी और दुर्भावनापूर्ण है और यह नेचुरल जस्टिस के सिद्धांत के खिलाफ है, क्योंकि विभिन्न चरणों में हुई जांच और बयान दर्ज करने की कार्रवाई में याचिकाकर्ता की भागीदारी नहीं है। जिला न्यायाधीश ने आरोप लगाया है कि ये सारी कार्रवाई ऐसे समय में की गई है जब उसका नाम उच्च न्यायालय में न्यायाधीश पद पर पदोन्नति के लिए विचारणीय है और इस मामले में कार्रवाई को दो साल से भी ज़्यादा समय तक लंबित रखा गया ताकि उसके कैरियर की संभावना को नुकसान पहुंचाया जा सके। याचिका में कहा गया है कि आंतरिक शिकायत समिति ने कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न रोकथाम कानून दो हज़ार तेरह की धारा दस के प्रावधानों को नजरअंदाज करते हुए शिकायतकर्ता की समझौते की अर्जी को अस्वीकार कर दिया। याचिका में दलील दी गई है कि आंतरिक शिकायत समिति ने उस आवेदन को इस तरह स्वीकार किया माना वह खुद कानून के तहत अदालत हो, जबकि कानून में प्रावधान है कि शिकायतकर्ता द्वारा समझौते के लिए आवेदन दायर करने की स्थिति में समिति समझौते को दर्ज करेगी।